खाना पकाने के सरल टिप्स। नंबर एक, अपने कार्य क्षेत्र के लिए योजना बनाएँ और सभी काम में आने वाले उपकरणों को व्यवस्थित रखें। काम में आने वाले और सर्व करने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले बर्तनों को निकाल कर और सामने में रखें। नंबर दो, अपने किचन में तेज़ धार वाले चाकू रखें, जिससे आप जल्दी और आसानी से सब्जियाँ काट सकेंगी और इससे आपका समय भी बचेगा। नंबर तीन, खाना बनाने से पहले सारी ज़रूरी सामग्री तैयार रखें ताकि आपको खाना बनाने में आसानी हो। नंबर चार, अगर आप कुछ उबालने के लिए रख रही हैं तो ध्यान रखें कि प्रेशर कुकर या पैन का ढक्कन बंद हो। इससे खाना जल्दी उबलेगा और आप गैस में भी बचत कर सकेंगी। नंबर पाँच, अगर आप मीट पकाने वाली हैं तो खाना बनाने से कुछ घंटे पहले मैरिनेट यानी मसालों के मिश्रण में कुछ देर रख दें, कर दें और खाना बहुत स्वादिष्ट बनेगा। नंबर छः, अगर आप बेकिंग करने जा रही हैं तो ध्यान रहे कि ओवन कुछ देर पहले ही गर्म होने रख दें, उसके बाद ही अपनी डिश उसमें डालें। नंबर सात, अगर आप सब्जियों को उबाल कर इस्तेमाल करने वाली हैं तो उसके लिए उबला हुआ पानी तैयार रखें, आपका काम काफ़ी आसान हो जाएगा। नंबर आठ, अपना समय बचाने के लिए उन आइटम्स यानी डिशेस को पहले से पकाने रख दें या पहले से पका लें जिन्हें बनाने में ज़्यादा समय लगता है। तो दोस्तों, ये कुछ kitchen tips थे जिससे आपको काम करने में आसानी होगी। और अब कुछ महत्वपूर्ण बातें जान लेते हैं जो किचन में काम करते वक्त आपको ध्यान रखना है। रसोई घर में इन पांच बातों का ख्याल रखें महिलाएं, वरना पति हो सकता है कंगाल। इसमें नंबर वन है, खाना बनाते समय रखें अच्छा भाव। ऐसा कहा जाता है कि जैसा अन्न खाया जाता है वैसा ही मन बनता है। लेकिन साथ ही एक बात और भी कही जाती है, वह है कि खाना पकाते समय जो भाव खाना बनाने वाले के मन में होते हैं वही भाव खाने वाले के मन में भी आते हैं। इसलिए ज्योतिष शास्त्र के अनुसार रसोई के लिए दिशा का ध्यान रखकर खाना बनाना जरूरी है। नंबर दो, दक्षिण दिशा की ओर मुंह न करें। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कभी भी दक्षिण दिशा की ओर मुंह करके खाना नहीं बनाना चाहिए। ऐसा करने से खाना बनाने वाले और खाना खाने वाले दोनों के जीवन में गरीबी आ सकती है। इसके अलावा इस दिशा में खड़े होकर खाना बनाने से हमेशा सिर दर्द, जोड़ों में दर्द और माइग्रेन की समस्या भी हो सकती है। नंबर तीन, इन दिशाओं में न पकाएं खाना। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार पश्चिम और दक्षिण दिशा के अलावा उत्तर दिशा में भी खाना पकाने से नुकसान हो सकता है। ऐसा करने से घर में आर्थिक परेशानियां उत्पन्न हो सकती हैं और कभी-कभी दरिद्रता की स्थिति भी आ सकती है। नंबर चार, यह दिशा खाना पकाने के लिए शुभ होती है। वास्तुशास्त्र के अनुसार अगर खाना बनाते समय आपका मुख पूर्व दिशा की ओर है तो यह सबसे शुभ माना जाता है। ऐसा इसलिए क्योंकि पूर्व दिशा सूर्य की दिशा मानी जाती है और ऐसा माना जाता है कि इस दिशा में सूर्य की रोशनी सबसे पहले और सबसे तेज़ी से फैलती है। ऐसे में सबसे ज़्यादा सकारात्मक ऊर्जा भी इसी दिशा में रहती है। नंबर पाँच, इस बात का भी रखें ख्याल। घर के मुख्य दरवाजे के बाहर से गैस चूल्हा या चूल्हा आदि दिखाई नहीं देना चाहिए। अगर आपके घर में भी ऐसा हो रहा है तो इसे छिपाने के लिए हल्का पर्दा लगाना बेहतर है। रसोई घर किसी भी कीमत पर शौचालय के ऊपर या नीचे तथा सीढ़ियों आदि के नीचे नहीं बनाना चाहिए। ऐसी रसोई न सिर्फ सेहत पर बुरा असर डालती है, बल्कि धन दौलत पर भी बुरा असर डाल सकती है। तो दोस्तों, अगर आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं आपसे दूसरी वीडियो में। धन्यवाद।